सभी को नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel J J classes Mewar में। आज हम हल कर रहे हैं प्रखर कार्यपुस्तिका हिंदी कक्षा 8 के अंतर्गत आकलन पत्रक 3, जो कि पेज नंबर 19 पर है। आइए शुरू करते हैं। इससे पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले वीडियो आपको मिलते रहें। आकलन पत्रक 3, निम्नलिखित कहानी को ध्यानपूर्वक पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इस कहानी को हमें पढ़ना है। एक राजा था, उसे एक बंदर से बहुत प्यार था। उसने उस बंदर को अपने पास रख लिया। बंदर राजा के सब काम करता। राजा जब सोता तो वह पंखा करता। सबके समझाने पर भी राजा बंदर को दूर न करता। एक रात राजा सो रहा था। एक मक्खी बार बार राजा के नाक पर बैठने लगी। बंदर को मक्खी पर बहुत क्रोध आया। बंदर ने तलवार उठाई और मक्खी को मारने ही वाला था कि अचानक पहरेदार ने देख लिया। वे दौड़कर आया और बंदर से तलवार छीन ली। आवाज़ सुनकर राजा की नींद टूट गई। सारी बात पता चलने पर राजा ने बंदर को जंगल में छुड़वा दिया। <clears throat> प्रश्न नंबर 1, अभी इस कहानी में इस प्रश्नों के उत्तर हैं। कहानी में संज्ञा के 5 शब्द ढूंढकर लिखिए। तो इसमें संज्ञा है एक तो राजा, दूसरा बंदर, मक्खी, तलवार और पहरेदार, ये संज्ञाएं हैं। मक्खी बार बार कहाँ बैठ रही थी? तो मक्खी बार बार राजा की नाक पर बैठ रही थी। प्रश्न नंबर 3, बंदर राजा के क्या क्या काम करता था? बंदर राजा के सब काम करता था। राजा के सोने पर वह पंखा करता, पहरेदारी करता था। राजा ने बंदर को जंगल में क्यों छुड़वाया? तो राजा समझ गया था कि बंदर कभी भी अनजाने को अनजाने में नुकसान पहुंचा सकता है। प्रश्न नंबर 5, निम्नलिखित क्रिया शब्दों का प्रयोग कहानी के किन किन वाक्यों में हुआ लिखिए। <clears throat> तो क्रिया शब्द का प्रयोग हुआ एक देखो सोना का, राजा जब सोता था। छोड़ना का हुआ बंदर को जंगल में छुड़वा दिया। बैठना का, मक्खी बार बार राजा की नाक पर बैठने लगी। दौड़ना का प्रयोग हुआ वह दौड़कर आया। 6 नंबर, अपने विद्यालय में होने वाले बाल मेले के एक पोस्टर बनाकर पोर्टफोलियो में लगाइए। अब इसमें देखिए एक ऐसा शौचालय बनाना है चित्र, और यहाँ लिखा है खुले में शौच न करें, स्वच्छता पर है ये। घर के आसपास गंदगी न करें, घर और स्कूल में सफाई रखें, कचरा डस्टबिन में डालें, वह इधर उधर न फेंकें। अभी आपकी स्क्रीन पर एक प्लेलिस्ट का चित्र दिख रहा है। प्लेलिस्ट के उंगली करें और प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। वहाँ से सभी कार्यपत्रक के हल आप एक साथ देख सकते हैं। Thank you.